हेलो एवरीवन, सो स्वागत है आप सबका हमारे इस चैनल में जिसका नाम है EKLAVYA STUDIOS लाइव। ये जो चैनल है इससे पहले आपने हमें बहुत सारे अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट तरह के वीडियोस में देखा होगा, बट अभी जो ये वीडियो आ रहा है वो किस पे है। ये वीडियो वैसे आपने थंबनेल और टाइटल से समझ ही चुके होंगे कि ये जो वीडियो है ये अभी हर डे जो है वो स्टार्ट होगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को अपना इंट्रोडक्शन दे दूं। जो लोग पुराने हैं वो लोग मुझे जानते हैं और जो लोग नए हैं उनके लिए मैं बता दूं कि मैं हूं रश्मि, मेरा नाम है रश्मि और मैं रहती हूं GERMANY के फ्रैंकफर्ट में। एंड मैं आज से अभी से इस वीडियो में आपको सिखाने वाली हूँ कि हाउ टू स्पीक जर्मन, सबसे पहले कैसे हम बात करते हैं, इंट्रोडक्शन कैसे है। सो डे बाय डे हम एक छोटे-छोटे टॉपिक्स पे, एक छोटे-छोटे चीज़ों पे बात करेंगे सो दैट आपके लिए ये हेल्पफुल होगा अगर आप GERMANY आने के लिए ट्राई कर रहे हैं या आपको germanlanguage सीखना है। एंड अगर आपको GERMANY से रिलेटेड और भी सारे वीडियोस चाहिए तो आपको हमारे डिफरेंट चैनल पे जिसका नाम है देसी ट्रैवलर रश्मि, वहाँ पे आपको GERMANY से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे। जैसे कि आप अपने ब्लू कार्ड के लिए कैसे अप्लाई करें, आप वीज़ा प्रोसेस कैसे करें, आप GERMANY में कहाँ-कहाँ घूम रहे हो और जहाँ घूम रहे हो वहाँ के लोकेशन, वहाँ के डिटेल्स जो भी हैं वो सारी चीज़ें आपको हमारे उस चैनल पे मिल जाएंगी। इस चैनल पे हम, मैं आपको बता दूं जो नए थे ऑब्वियसली उनको, उनके लिए ये जानना जरूरी है कि इससे पहले मैं बहुत सारे इंटरव्यूज लिया है मैंने एंड बहुत सारे बिग बॉस से रिलेटेड वीडियो बनाए, इवन मैंने स्टडी रिलेटेड भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं। लेकिन अभी से जो मैं स्टार्ट कर रही हूँ वो है जर्मन, कैसे जर्मन में आप बात कर सकते हो, कैसे आप क्या कर सकते हो। ये वीडियो जो है प्रॉपरली germanlanguage में नहीं होगा क्योंकि जब मैं जर्मन सीख रही थी तो मुझे ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी आई थी क्योंकि मेरी जो टीचर है वो प्रॉपर जर्मन में बात करती थी एंड मुझे समझ नहीं आ रहा था क्योंकि एज ए न्यू कमर्स मुझे बिल्कुल नहीं समझ में आता कि वो क्या बोल रही है, वो क्या कर रही है। और मुझे चाहिए था कि यार कोई मुझे थोड़ा हिंदी में एक्सप्लेन कर दे, कोई मुझे थोड़ा इंग्लिश में एक्सप्लेन कर दे। तो ये मेरे लिए बहुत डिफिकल्टी हुआ था सब कुछ सीखने में। मैं घर आती थी, परेशान रहती थी एंड, uh, फिर मैंने धीरे-धीरे गूगल किया एंड सारी चीज़ें सीखना शुरू किया एंड डे बाय डे वो चीज़ें इम्प्रूव होते गई हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा फ्लुएंट जो है वो अभी तक मैं भी खुद ट्राई कर रही हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना जो मैंने स्टार्टिंग से डिफिकल्टीज फेस किया है या जो मैंने शुरुआत की है वो आपको ना हो एंड डे वन से जो चीज़ें शुरू की जाती हैं वो मैं आपको सिखाने की कोशिश करूँ। शायद ही हो सकता है मेरे इस वीडियो से किसी की जो, अ, मदद है वो हो जाए एंड किसी को बहुत इजी लगे जर्मन। वैसे मैं बता दूं कि, अ, जर्मन जो है वो थोड़ा ट्रिकी है, थोड़ा डिफिकल्टी है क्योंकि जिनको इंग्लिश आती है उनके लिए ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी होने वाली है क्योंकि प्रोनाउंसिएशन का इतना ज़्यादा प्रॉब्लम है ना। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम ऑरेंज बोलते हैं, ये लोग बोलते हैं ओरांगिन। तो यहाँ पे कुछ-कुछ ऐसे वर्ड्स हैं ना जो बहुत मतलब जो बहुत एक जैसे लगते हैं लेकिन बोले एक जैसे नहीं जाते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो हमारा है अल्फाबेट। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अल्फाबेट से कि जैसे कि हम अल्फाबेट्स में बोलते हैं A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. तो ये हमें बचपन से क्योंकि सिखाया गया है तो ये हमारे मुंह में ऐसे मतलब आ गया है कि बस हम बोलते ही रहते हैं। तो मैं शुरुआत करती हूँ आपको सबसे पहले तो यहाँ पे कि GERMANY में जो अल्फाबेट्स हैं वो हम कैसे बोलते हैं और क्या बोलते हैं। तो यस, तो मैं एक सेकेंड थोड़ा अपना प्रेजेंटेशन वो करती हूँ, share screen, okay, and give me one minute and this and now this. तो सबसे पहले जो है हम शुरू करते हैं अल्फाबेट से। यहाँ पे मैंने कुछ स्लाइडिंग्स जो हैं वो बनाई है। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि हम इंग्लिश में बोलते हैं A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. तो ये हमारे लिए बहुत आसान है, बट हम जर्मन में जो है वो डेफिनेटली बहुत ही डिफरेंट है। जैसे कि मैंने यहाँ पे ए बी सी डी तो लिखा है, बट इसको प्रोनाउंसिएशन कैसे करते हैं ये मैं आपको बताती हूँ। तो ए को हम बोलते हैं आ, बी को बोलेंगे बे, यानी कि बी नॉर्मल बी नहीं होता है। जब हम बोलते हैं ना, जैसे हम कुछ लिखा होता है, जैसे हम किसी का नाम प्रोनाउंसिएशन कर रहे हैं, जैसे for B for B for B for B for Vikas, यानी कि अगर हम कोलकाता में जाएं तो हम कोलकाता साइड में वहां लोग वी को बी लिखते हैं जनरली। एंड uh, जैसे कि uh, आप सबको पता है कि विकास नाम को लोग विकास बोलते हैं, तो लाइक वो लोग बोलेंगे विकास, नॉट वो लोग बोलेंगे ऐसे कि विकास। तो यहाँ पे बी फॉर बे हो जाता है, सी को ये लोग से बोलते हैं एंड डी को बोलेंगे डे। तो नॉर्मली डी और सी नहीं होता है, तो डी फॉर डे, ई से ए। तो ये हमेशा याद रखिएगा कि ए को बोलते हैं आ और ई को ई नहीं बोलते हैं, ई को बोलते हैं ए। यस, ई को ए बोलते हैं। एफ को हम लोग बोलते हैं नॉर्मल एफ बोलते हैं, जी को बोलते हैं गे, एच को बोलते हैं हा। तो एच जब हम बोलेंगे ना कि एच फॉर हॉर्स, तो हॉर्स ऐसे मतलब वो डिफरेंट होता है, एच नहीं होता है। और एक और चीज है यहाँ पे कि आई को जो है वो ई बोलते हैं, जैसा कि ई को हम ए बोलते हैं तो आई को ई बोलते हैं। तो ये जो इतना ट्रिकी है ना, थोड़ा बहुत यहाँ पे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आती है स्टार्टिंग के टाइम पे। सो आई को ऑलवेज से ई, अगर आप अल्फाबेट किसी को सिखा रहे हो या आप कोई लेटर के स्पेलिंग बोल रहे हो तो हमेशा आप आई अगर बोलोगे तो वो आई वो लोग मानते नहीं है, वो क्योंकि ई है और ई को वो लोग आई लिखेंगे, तो ये हमेशा ध्यान रखिएगा। तो I is equal to E, जे को बोलते हैं ये लोग योट, मतलब जनरली लिखते हैं जे, जे ओ टी, यानी कि जे, लेकिन ये लोग बोलते हैं योट। तो अगर जे से अगर कोई लेटर शुरू हो रहा है तो उसको आप बोलोगे योट। के फॉर का, L for L, L, M, M को एम बोलते हैं, एन को एन बोलते हैं, ओ को ओ बोलते हैं, पी को पे। तो यहाँ थोड़ा डिफरेंट होता है, पी पे, पी पे, ये होता है। क्यू, क्यू, आर को ये लोग आर नहीं बोलते, ये लोग अर बोलते हैं, अर, अर। तो ये जो होता है ना, मेरी टीचर ऐसे सिखाती थी, अर अर ऐसे करके सिखाती थी। एस को एस बोलते हैं, टी को टे बोलते हैं, टी को कभी भी टी नहीं बोलेंगे, टी को टे बोलते हैं। यू को यू, वी को फा, यानी कि वी से अगर कोई वर्ड है ना तो you always pronounce F. V को हमेशा एफ से प्रोनाउंसिएशन करना है, ना कि आपको वी बोलना है। जैसे कि अगर कुछ लिखा हुआ है वी फॉर विकास, तो ये हो जाएगा फिकास, यानी कि वी को हम एफ बोल दिए, आई को हम ई बोल दिए, फी और के तो के हो गया, ए को आ हो गया, फिकास, तो वो ऐसा हो गया। तो मैं <laughs> यस, तो वी फॉर एफ, डब्ल्यू को वी बोलते हैं, एक्स को एक्स बोलते हैं, एक्स ना कि एक्स बोलते हैं, एक्स, एंड वाई को इप्सिलॉन बोलते हैं। तो ये जो बहुत लंबा लेटर स्टार्टिंग में मुझे याद करने में ये इतनी प्रॉब्लम हुई थी। So Y for epsilon and Z for set. तो अगर आप सेट बोल रहे हो और जेड फॉर बोल रहे हो जेब्रा, जेब्रा नहीं होता है, से, सेब्रा होता है, तो सेट, सेट होता है वो। तो यहाँ पे, यहाँ पे ये सारी चीजें जो है ये आपको याद रखनी होगी। अब मैं आती हूँ आपको सबसे पहले तो ये जो है कि ए, ए उमलाउट। सबसे पहले एक और चीज मैं बता दूं कि इंग्लिश में हमेशा ए टू जेड होता है, बट इन जर्मन आपको ए टू सेट होता है, यानी कि ए उमलाउट, ओ उमलाउट, यू उमलाउट ये होता है। तो ये चार लेटर जो है हमेशा एक्स्ट्रा होते हैं, यानी कि ए, ए उमलाउट, ओ उमलाउट, यू उमलाउट, सेट। तो ये जो होता है ये सेट, सेट होता है कि अगर जैसे कि हम डबल एस लिखते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर, अ, जैसे हमें कुछ लिखना है और हम लिख रहे हैं डबल एस, तो वहां पे डबल एस की जगह आप सेट लिख सकते हो, यानी दैट्स कॉल्ड डबल एस। तो वो हमारे इंग्लिश में हम बोलते हैं डबल एस, एंड यहाँ पे जब भी डबल एस का होगा यानी कि वो सेट होगा। तो ये होता है सेट। तो ये जो है अल्फाबेट्स के जो है ये ऑब्वियसली उनके फुल फॉर्म में आप देख सकते हो कि ए फॉर क्या होता है, बी फॉर क्या होता है, जो हम पढ़ाते हैं A for apple, B for bat, तो यहाँ पे होता है apple, B A for apple, B for baby, C for cent, D for dynamite, E for elephant, float, गिटारी, हालो। या हाँ एक और चीज है एच फॉर, जैसे हम लोग बोलते हैं हेलो, नॉर्मली हम लोग फोन उठाएंगे और फोन उठा के बोलते हैं हेलो, तो यहाँ पे हेलो नहीं बोलते, यहाँ पे बोलते हैं हेलो।
इंसेक्ट, योगर्ट, कैमरा, और यहाँ पे सी को हमेशा के से लिखते हैं, तो ये हमेशा याद रखिएगा कि एक और चीज है कि जो हम लोग कैमरा या हम लोग कुछ और चीजें बोलते हैं ना, वो हमेशा के से ये लोग लिखते हैं, सी से ये लोग नहीं लिखते हैं। तो सी फॉर कैमरा कभी भी नहीं आएगा, के फॉर कैमरा आएगा यहाँ पे। तो वैसे ही करके यहाँ पे रेडियो, रेडियो को रेडियो नहीं बोलेंगे, फॉर जैसे लाइक यहाँ आर फॉर रेडियो, तो रेडियो को रेडियो नहीं बोलते, राडियो, तो राडियो। तो ऐसे ही करके यहाँ पे अलग अलग लाइक इप्सिलॉन, फिकस, तो सिरकस, तो ऐसे करके यहाँ पे बोलते हैं। अब ये फॉर एग्जांपल मैं आपको थोड़ा सा और एक और, जैसे कि मैंने ए बी सी डी जो आपको बताया, तो आ बे से दे ए एफ गे हा ई यॉट का एल एम एन ओ पे को आर एस टे ओ क्यू वे एक्स इप्सिलॉन सेट। तो जैसे कि मैंने यहाँ वी फॉर फोर, जैसे कि ये पहले भी बताया था मैंने आपको यहाँ पे कि वी फॉर होता है फाउ, तो यहाँ पे वी को हमेशा एफ से करते हैं, और वैसे ही सी लाइक हम लोग जो भी सी वर्ड से लिखते हैं लाइक कैमरा हो गया, तो यहाँ पे वो के फॉर कैमरा आ जाता है। तो ये सारी जो अल्फाबेट है ये यहाँ पे एक चीजें, ये सब चीजें होती हैं। तो यस, तो ये सारी चीजें जो अल्फाबेट्स की हैं ये हमेशा याद रखना है, क्योंकि जब भी हम स्टार्ट करते हैं ना तो एक अल्फाबेट्स अगर हमें क्लियर है ना, अगर हमारा वो कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो शायद हम जब बात करने लगे या प्रोनाउंसिएशन करने लगे वो हमारी जो प्रॉब्लम है वो शायद क्लियर हो जाए। एंड अगर आपको इसमें कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ हमें आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एंड इससे अलग भी कोई और डाउट हो तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। डेली ये वीडियो हर डे पर डे के एपिसोड के हिसाब से हर एक दिन एक वीडियो आएगी। एंड ये वीडियो जो है वो इंडिया के टाइम से आई थिंक दो बजे एंड GERMANY टाइम से आई थिंक ग्यारह बजे। तो यस, ये जो है ऐसी वीडियोस आती रहेंगी एंड होप आपको जो है हेल्पफुल लगे। एंड हेल्पफुल लगे तो प्लीज इस वीडियो को like, comment, share and subscribe करना मत भूलिएगा। पहला दिन है, आज के लिए इतना ही रखते हैं एंड कल फिर हम और कुछ और टॉपिक पे बात करेंगे। तो see you in next video, तब तक के लिए bye bye, take care and please like this video, comment, share and subscribe to our channel. Bye guys.